13,000 का budget range एक ऐसा budget range है जहाँ पे phone बहुत सारा है तिकत भी यही है बहुत सारा phone है बहुत सारा phone है तो confusion create तो होगा ही कोण सा phone हमें लेना चाहिए कोण सा phone based phone होगा यह चीज हम सभी को पता है कि सभी phone एक अच्छा value for money smartphone नहीं होता है काफी सारा ऐसा phone है जो 9,000-10,000 रोपिया मे क्योंकि guys इस video में मैंने 13,000 के आसपास में आने वाले धेड़ो सारी smartphone में से सिर्फ और सिर्फ पांची smartphone को अपने list में रखा है जो कि based and value for money smartphone है और इन सभी phone के छोटी से बड़ी specification को details में बताएंगे आज के इस video में तो अगर आप जानना चाहते है कि कौन-कौन से based phone है कौ आपको लेना चाहिए तो वीडियो को भीना skip के लाश्ट तक देखते रहेगा तो लिस्ट के पांचवे नंबर प्याता है वीवो के तरब से वीवो T3 Lite 5G और हां सभी phone को रैंक कर दिया है नंबर 5 वाले phone से start करेंगे और घटते घटते नंबर 1 तक जाएंगे अगर आपका बजट 10-11,000 के आसपास में है और आपको इस बजट में एक अच्छा बढ़िया 5G phone चाहिए तब आप इस phone की दरब देख सकते हैं तो क्या ही specification के साथ ये phone आता है आईए देखते हैं तो इसमें 6 inch का HD plus IPS LCD display मिलेगा इसमें 90 Hz का refresh rate मिलेगा और 840 nits का peak brightness है brightness ठीक है इंडोर बगेरा में कोई दिक्कत नहीं होगा बर ध्यान रहे ये display भी नोच के साथ आता है खेर camera की बात करेंगे तो इस phone के back side 2 camera मिलेगा man camera 50 megapixel का है second camera 2 megapixel का है और selfie camera वो 8 megapixel का है man camera का 1.8 का aperture है और आप आगे पीसे दोनों ही camera से 1080p पर video recording कर पाएंगे 30 fps पर 10-11,000 के budget के recording camera सही मिले 6NM पर बना हुआ ये processor है और लगभग 4,15,000 के आसपास अंतूत्वी score है score बढ़िया है and 10-11,000 के budget के recording processor powerful मिलेगा बैटरी की बात करेंगे तो इसमें 5000 mAh का battery मिलेगा और ये support करता है 15 watt का charger को ये एक normal charger है charging में थोड़ा मोरा time ले सकता है बाकी बात RAM storage की बात करेंगे तो इस फोन प्लास्टिक body के साथ आता है प्लास्टिक का back प्लास्टिक का frame दिया गया है 185 gram इस फोन का weight है and 8.5 mm का thickness है weight और thickness average से है बहुत ज़्यादा भी नहीं कह सकते हैं और बाकी बात design wise ये phone दिखने में ठीक लगता है इसमें 3.5 mm वाला headphone jack मिलेगा hybrid load भी दिया गया है जिससे आप दो sim या फिर एक sim एक memory card को एक साथ लगा पाएंगे security के लिए face unlock का support तो मिलेगा ही and side mounted fingerprint का sensor भी दिया गया है और user interface की बात करेंगे तो ये phone phone touch 14 के साथ आता है जो कि ये run करता है android 14 पर और इसमें ip64 का rating भी मिल जाएगा तो फिर आये finally बात कर लेते है phone का price गतो तो ये phone दो variant में आता है 423 के लिए फिलाल के time पे 10,000 रुपया देना होगा और 623 के लिए फिलाल के time पे 11,000 रुपया देना होगा तो 10-11,000 के budget में आने वाला ये है एक अच्छा बढ़िया 5G phone है अगर आप इस phone को लेना चाहिए तो ले सकते हैं तो फिर चलिए video में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिष्ट का अगला phone का अब तो अब लिष्ट में चौथे नमबर पे आता है Realme के तरब से Realme 2L X 5G, Realme के तरब से 13,000 के आसपास में आने वाला ये है एक अच्छा बढ़िया phone है और इस budget के coding इस phone में भी सभी specification वेगरा तो क्या इस specification के साथ ये phone आता है आएए देखते हैं एकदम details से तो display की बात करेंगे तो इसमें 6.72 इंच का full HD plus LCD display मिलेगा जो की punch hole display है इसमें 120 Hz का refresh rate and 240 Hz का sampling rate मिलेगा और 950 nits का peak brightness भी है तो refresh rate and brightness वेगरा सब कुछ बढ़िया मिलेगा and display सही है इस budget के phone में LCD display मिलना कोई खर camera मिलेगा man camera 50 megapixel का है second camera 2 megapixel का है और selfie camera वो 8 megapixel का है primary camera का 1.8 का aperture है और आप आगे पीछे दोनों ही camera से 1080p पर video recording कर पाएंगे 30 fps पर primary camera better मिलेगा and selfie camera वो decent है प्रोसेसर की बात करेंगे तो इसमें Mediatek Dimensity 6100 पलस वाला प्रोसेसर मिलेगा 6 NM पर बना हुआ ये प्रोसेसर है और ल battery की बात करेंगे तो इसमें 5000 image का battery मिलेगा और ये support करता है 45 Watt का charger को जी हाँ दोस्तों इसमें 45 Watt का charger मिलेगा जो कि आपके phone को काफी तेजी से charge करके देदेगा और RAM storage की बात करेंगे तो इसमें 6 GB का RAM and 128 GB का internal storage है और आप इसमें 2 TV तक का memory को लगा कर storage को बढ़ा भी सकते है इसकी अलावा build quality की बात करेंगे तो ये phone plastic body का ही साथ आता है 188 gram इस phone का weight है and 7.6 mm का thickness है तो काफी पतला phone है और weight average सा है design wise ये phone दिखने में तो ठीक लगता है फिर भी देख लीजेगा आप अपने recording इसमें hybrid load मिलेगा जिससे आप 2 SIM या फिर एक SIM एक memory card को एक साथ लगा तो ये phone realme UI 5.0 के साथ आता है जो कि ये run करता है latest software android 14 पर तो फिर आये finally बात कर लेते है इस phone का price ही कर दो तो ये phone 3 variant में आता है 4 128 के लिए फिलहाल के time पे 12,000 रुपया देना होगा 6 128 के लिए फिलहाल के time पे 13,000 रुपया देना होगा और बात रहा 8 128 के लिए तो उसके लि आता है एक सही smartphone है अगर आप इस phone को लेना चाहे तो ले सकते हैं तो फिर आप चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने list का अगला phone का अभ तो list के third number प्याता है Redmi के तरब से Redmi 13 5G दोस्तों ये phone दिखने में काफी खुबसूरत तो लगत है and 205 गराम इस phone का weight है तो build quality काफी better मिलेगा and design by your phone दिखने में काफी खुबसूरत लगता है तो इसमें 3.5 mm वाल जैक मिलेगा hybrid load भी दिया गया है security के लिए side mounted fingerprint का sensor मिल जाएगा and face unlock का support भी है और user interface की बात करेंगे तो ये phone hyper OS के साथ आता है जो कि ये run करता है Android 14 पर और इस display की बात करेंगे तो इसमें 6.79 इंच का full HD plus IPS LCD display मिलेगा जो की punch hole display है इसमें 120 hertz का refresh rate and 240 hertz का touch sampling rate मिलेगा 500 nits का brightness है और इसके उपर corning godila glass 3 का protection मिल जाएगा brightness बहुत जाजा कम भी नहीं है ऐसा है कि इससे काम चल सकता है और refresh rate वेगरा तो बढ़ियां है तो display सही मिलेगा अब ब back side 2 camera मिलेगा man camera 108 megapixel का है second camera macro sensor है जो की 2 megapixel का है और selfie camera वो 13 megapixel का है primary camera का 1.8 का aperture है और आप आगे पीछे दोनों ही camera से 1080p पर video recording कर पाएंगे 30 fps पर primary camera is phone का better मिलेगा and selfie camera वो भी सही है इस budget के according camera is phone का सही मिलेगा अब बात करते हैं इस phone का performance का तो इसमें Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 वाल प्रोसेसर मिलेगा 4NM पर बना हुआ यह प्रोसेसर है और लगभग 4,5,4,5 अन्तूतू score है प्रोसेसर पावर्फुल ही है और score सही है बैटरी की बात करेंगे तो इसमें 5030 mh का बैटरी मिलेगा और यह सपोर्ट करता है 33 Watt का charger को यह charger ल इस phone का base variant है और इसका price फिलाल के time पे 13,000 रूपया है इस phone का top variant भी आता है 888 जिसका price फिलाल के time पे लगभग 15,000 के आसपास में है तो 13,000 के budget में आने वाला यह है एक अच्छा बढ़िया फोन है अगर आप इस phone को लेना चाहे तो ले सकते हैं तो फिर चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने list का अगला phone का अब list में second number पे आता है IQ के तरब से IQ G9X 5G दोस्तों फिलाल के time पे यह phone भी आपको 13,000 के आसपास में आराम से मिल जाएगा और इस budget में आने वाला यह है एक अच्छा value for money smartphone है अगर आप इस phone को लेना weight है and 7.9 mm का thickness है तो यह phone काफी slim phone है दिखने में ठीक लगता है इसमें hybrid slot मिलेगा जिससे आप 2 sim या फिर एक sim एक memory card को एक साथ लगा पाएंगे 3.5 mm वाला jack मिलेगा security के लिए side mounted fingerprint का sensor भी है और face unlock का support तो मिलेगा ही और user interface की बात करेंगे तो यह phone phone touch 14 के साथ आता है जो कि यह run करता है latest software android 14 पर अब display की भाग करेंगे तो इसमें 6.72 इंच का full HD plus LCD display मिलेगा जो की punch hole display है इसमें 120 होट्स का higher refresh rate मिलेगा and 1000 nits का peak brightness है 120 होट्स का refresh rate मिल रहा है तो अच्छी बात है and brightness भी सही है आउट्डूर वगरा में कोई दिक्कत नहीं होगा तो display ठीक मिलेगा अब बात करते हैं spawn का camera का तो इस spawn के back side 2 camera मिलेगा man camera वो 50 megapixel का है second camera 2 megapixel का है और selfie camera वो 8 megapixel का है और आप पीछे का camera से 4K तक की video recording कर पाएंगे 30 episodes पर primary camera सही मिलेगा and बाकी का camera decent है खेरब प्रोसेसर की बात करेंगे तो इसमें Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 वाला प्रोसेसर मिलेगा ये प्रोसेसर 4NM पर बन तो तो score है no doubt प्रोसेसर काफी powerful मिलेगा and score भी काफी बढ़िया है प्रोसेसर से आपको कोई भी सिकायत नहीं होगा अब बात करते हैं spawn का battery का तो तो दोस्तो इसमें 5000 mAh का नहीं बलके 6000 mAh का एक बड़ा सा battery मिलेगा और ये support करता है 44Ward का charger को भाई charging में जो normal time लगता है वही लगेगा बट एक बार charge होने के बाद आपको अच्छा कासा backup दे देगा RAM storage की बात करेंगे तो इसमें 4GB का RAM and 128GB का internal storage भी लेगा और आप इसमें 1TB तक का memory को लगा भी सकते हैं ये इस phone का base variant है और इसका price Amazon पर फिलाल के time पे 13,000 रुपया है तो 13,000 के budget में आने वाला यह एक अच्छा बढ़िया फोन है अगर आप इस phone को लेना चाहे तो ले सकते हैं खेर अब चलिए वीडियो में थोड़ा सागे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने list का अगला फोन का अब तो अब list में आखरी based smartphone आता है Samsung के तरब से Samsung Galaxy F15 5G यहां दोस्तो 13,000 के budget में आने वाला यह है एक अच्छा value for money smartphone है और इस बजट के coding इस phone में सभी features वेगरा काफी top नोच का मिलेगा अगर आपको 13,000 के budget में Samsung का एक अच्छा smartphone चाहिए या फिर एक अच्छा smartphone चाहिए तो यह अच्छिक का ही frame है 217 ग्राम इस phone का weight है and 9.3 mm का thickness है weight और थिकनिस थोड़ा सा ज़्यादा जरूर है और बागी बाद design वेगरा को देख लिजेगा आप अपने coding इसमें 3.5 mm वाला jack मिलेगा hybrid slot भी है यानि कि आप 2 sim या फिर एक sim एक memory card को एक साथ लगा पाएंगे security के लिए face unlock का support मिलेगा and side mounted fingerprint का sensor भी दिया गया है और user interface की बात करेंगे तो ये phone one UI 6 के साथ आता है जो कि ये run करता है latest software android 14 पर तो अब display की बात करेंगे तो इसमें साड़े change का full hd plus super amoled display मिलेगा इसमें 90 hertz का refresh rate मिलेगा and 800 nits का brightness है और super amoled display मिल रहा है तो काफी अच्छी बात है ये display water drop notch के साथ आता है ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा तो अब camera की बात करेंगे तो इसमें triple camera setup मिलेगा man camera 50 megapixel का है दोस्तो 12-13000 के budget के coding camera spawn का का काफी top class का मिलेगा और Samsung का camera है तो समझ सकते हैं camera spawn का का काफी बहतरीन मिलेगा खेर अब processor की बात करेंगे तो इसमें mediatek dimensity 6100 plus वाला processor मिलेगा 6 nm पर बना हुआ ये processor है और लगबग 4 लाग पलस अन्तू तो score भी है नो डाउट processor काफी powerful मिलेगा और score भी काफी बढ़िया है बैटरी की बात करेंगे तो इसमें 6000 mAh एक बड़ा सा बैटरी मिलेगा और ये support करता है 25W का charger को आपको अच्छा खासा यहाँ पर backup मिल जाएगा बट थोड़ा मोरा time तो लेगा ही charging में RAM storage की बात करेंगे तो इसमें 4GB का RAM एंट 128GB का internal storage मिलेगा और आप चाहे तो 1TB तक का memory को लगा कर इस storage को बढ़ा भी सकते हैं यह इस phone का base variant है और इसका price flip card पर फिलाल के time पे 13,000 रुपया है तो 13,000 के budget में आने वाला यह है एक अच्छा value for money smartphone है अगर आप इस phone को लेना चाहे तो ले सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में मैंने 13,000 के अंडर में आने वाले 5 सबसे based 5G smartphone को बता दिया है तो अब आप अपने budget and requirement के हिसाब से इन में से किसी को भी consider कर सकते हैं तो फिर आज के लिए बस इतना ही वीडियो कर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी subscribe कर सकते हैं तो फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ